हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का ToppersPrimeChannel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एनसीईआरटी class eight की हिस्ट्री का चैप्टर नंबर टेन और इलेवन। ठीक है, इलेवन चैप्टर जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो पहले हम इलेवेंथ चैप्टर को ही देखेंगे। टेंथ चैप्टर जो है हम वो लास्ट में करेंगे क्योंकि उससे जो है तीन या चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकलते हैं, बाकी कुछ नहीं। लेकिन इलेवेंथ चैप्टर जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे जो है बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। आपने पढ़ ही लिया होगा अट्ठारह सौ सत्तर के दशक से उन्नीस सौ सैंतालीस तक, यानी कि इसके बीच में जितनी भी घटनाएं हुई, चाहे वो रोलेट एक्ट हो, मार्ले मिंटो हो, इसके अलावा फिर दांडी यात्रा, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ये सारी चीजें इसमें देखेंगे हम, तो इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट ही है, अठारह सौ अठहत्तर में आर्म्स एक्ट पारित किया गया। आर्म्स एक्ट जो था ये अठारह सौ अठहत्तर में पारित किया गया। इसके द्वारा क्या था कि भारतीयों को जो है अपने पास हथियार रखने का अधिकार छीन लिया गया। इसके अकॉर्डिंग यही था, आर्म्स एक्ट यही कहता था कि भारतीय जो हैं वो अपने पास हथियार नहीं रख सकते हैं, ये अधिकार जो था उनसे छीन लिया गया अठारह सौ अठहत्तर में। ठीक है, पहले आर्म्स एक्ट आया, उसके बाद अठारह सौ अठहत्तर में ही वर्नाकुलर प्रेस एक्ट भी पारित किया गया। ये क्या था, इसमें क्या था कि सरकार की आलोचना करने वालों को चुप कराया जा सके। मीन्स अगर आप प्रिंटिंग प्रेस प्रेस की बात करें तो इस कानून में यह प्रावधान था कि अगर किसी अखबार में कोई भी आपत्तिजनक चीज अगर छपती है तो सरकार जो थी उस प्रिंटिंग प्रेस सहित सारी संपत्ति को जब्त कर सकती थी। तो ये था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ठीक है, जो आया था अठारह सौ अठहत्तर में ही। तो ये भी याद रखिए, आर्म्स एक्ट अठारह सौ अठहत्तर, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर। अगला बात करते हैं हम इल्बर्ट बिल की। अठारह सौ तिरासी में देखिए इल्बर्ट बिल को भी जो है लागू करने का प्रयास किया गया, लेकिन इसको लेकर भी काफी हंगामा हुआ और इस बार हंगामा भारतीयों ने नहीं अंग्रेजों ने खुद किया, क्योंकि इस बिल में यह कहा गया कि भारतीय न्यायाधीशों और अंग्रेजों को जो है वो समान अधिकार मिलना चाहिए। ठीक है, तो इस और ये बात जो थी वो अंग्रेजों को सहन नहीं हुई और उन्होंने जो है इस बात का विरोध किया, तो फिर ये जो है लागू नहीं किया जा सका, इस बिल को जो है वापस ले लिया गया, जिस बात का विरोध भारतीयों ने किया था। ठीक है, तो इल्बर्ट बिल का विरोध किया था भारतीयों ने क्योंकि उसे वापस ले लिया गया था, जबकि वो पास होना चाहिए था, वो भारतीयों के हक में था। नेक्स्ट बात करते हैं अब अठारह सौ पिचासी, इंपॉर्टेंट है, यहां से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। अठारह सौ पिचासी में देश भर के बेहतर प्रतिनिधियों ने बंबई में सभा करके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का फैसला किया। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पिचासी में हुई थी। ठीक है, बहत्तर प्रतिनिधियों ने जो है बंबई में सभा करके किया था। तो ये भी पूछा जाता है कि पहली सभा जो थी वो कहाँ हुई थी, तो बंबई में हुई थी बहत्तर प्रतिनिधियों के साथ। पहले ही उसकी अध्यक्षता किसने की थी, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी। ये आगे हम पढ़ेंगे। देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना एक सेवानिवृत्त ब्रिटिश अधिकारी ए ओ ह्यूम द्वारा अठारह सौ पिचासी ईस्वी में की गई। स्थापना पूछा गया है यहाँ पे, जो स्थापना थी वो ब्रिटिश अधिकारी ए ओ ह्यूम ने की थी अठारह सौ पिचासी में। बदरुद्दीन तैयब जी कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे और जॉर्ज यूले प्रथम ईसाई और विदेशी अध्यक्ष। देखिए यहाँ पे है कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष, ये भी बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन बने थे उसके कांग्रेस के कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन बने थे? बदरुद्दीन तैयब जी। लेकिन आपसे पूछा जाए कि कांग्रेस की जो पहली सभा हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो वो की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने, डब्ल्यू सी बनर्जी। तो देखिए कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन अठारह सौ पिचासी में हुआ था बंबई में, और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। मुस्लिम अध्यक्ष पूछे तो बदरुद्दीन तैयब जी, विदेशी अध्यक्ष पूछे तो जॉर्ज यूले। ओके, इंपॉर्टेंट है पॉइंट, याद रखिए। अगला देखिए, अगला पूछा जाता है poverty and un British rule in India, ये बुक किसकी है? तो ये बुक लिखी थी दादा भाई नौरोजी ने, और इस बुक में जो है ब्रिटिश शासन के आर्थिक परिणामों की आलोचना की थी उन्होंने। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अठारह सौ नब्बे के दशक में बंगाल में विपिन चंद्र पाल, पंजाब में बाल गंगाधर तिलक और महाराष्ट्र में लाला लाजपत राय जैसे नेता ज्यादा परिवर्तनवादी उद्देश्य और पद्धतियों के अनुरूप काम करने लगे थे। ठीक है, तो देखिए जहां जहां कौन सा फेमस हुआ, बंगाल में जैसे विपिन चंद्र पाल फेमस हुए, पंजाब में बाल गंगाधर तिलक जी और महाराष्ट्र में लाला लाजपत राय जी, इन तीनों को ही इस नाम से जाना जाता है लाल बाल पाल से। ठीक है, ये गरम दल के नेता भी थे, ये भी याद रखिए, आगे हम पढ़ेंगे नरम दल गरम दल क्या थे। ओके, लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता है। कई बार इनकी ऐसे ही फॉर्म पूछ ली जाती है कि लाल बाल पाल किसे कहा जाता है। ओके, आगे देखिए, बाल गंगाधर तिलक ने जो है नारा दिया था, स्वतंत्रता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूंगा। ठीक, तो नारा भी याद रखिए किसने दिया था, बाल गंगाधर तिलक ने। उसके बाद देखिए उन्नीस सौ पांच में वायसराय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया। ठीक है, बंगाल को जो है बांट दिया लॉर्ड वायसराय लॉर्ड कर्जन ने। क्वेश्चन पूछा जाता है बंगाल का विभाजन कब हुआ? उन्नीस सौ पांच में। बंगाल का विभाजन किसके समय पर हुआ? वायसराय लॉर्ड कर्जन के समय पर हुआ। या फिर ये पूछ लेते हैं कि जब बंगाल का विभाजन हुआ तो उस समय बंगाल के वायसराय कौन थे? Lord Curzon. इंपॉर्टेंट है, दो तीन तरीके से जो है वो आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक है, एक बात और याद रखिए, जब बंगाल का विभाजन किया गया उस वक्त बंगाल जो था वो ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत था। आज जो हिस्से बिहार और उड़ीसा में हैं वो आ, कुछ भाग जो थे उसके वो पहले बंगाल में ही थे। ठीक है, और बंगाल का बहुत सारा हिस्सा जो था, पूर्वी भाग जो थे बंगाल के, उन्हें जो है असम में मिला दिया गया। तो ये कह सकते हैं कि बंगाल जो है ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत था उस वक्त, जिसे जो है अंग्रेजों ने बांट दिया था सिर्फ अपनी सुविधा के लिए। ठीक है, प्रशासकीय सुविधा के लिए।
ओके, नेक्स्ट देखिए, जब ये सब हो रहा था तो तिलक का एक अखबार था केसरी नाम से, मराठी अखबार था ये, आ, जो आ, जिसकी जो है कड़ी निंदा की गई, जो विभाजन हुआ था उसके बाद आंदोलन भी हुआ, लोगों में गुस्सा भर गया, तो जगह जगह जो है जुलूस निकाले गए, तो उसे ही जो है एक स्वदेशी आंदोलन का नाम दिया गया था। और उसी समय ये भी था कि मतलब उन्होंने जो है अपने अखबार के थ्रू जो है इस काम की निंदा की थी। ठीक, तिलक का अखबार कौन सा है? मराठी अखबार केसरी। ठीक, तो ये याद रखिए। अगला देखिए, बंगाल के विभाजन का देश भर में विरोध किया गया, जिसे स्वदेशी आंदोलन का नाम दिया गया। स्वदेशी आंदोलन कब हुआ? उन्नीस सौ पांच में, यानी कि आ, मतलब अपने ही उसकी आ, चीजें यूज करना और बाकी जो है उन चीजों की बहिष्कार कर देना विदेशी चीजों का। तो ये था स्वदेशी आंदोलन जो बंगाल का विभाजन हुआ उसके विरोध में चलाया गया था। अगला देखिए, आंध्र के डेल्टा इलाकों में इसे वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता है। अभी हम बात करते हैं स्वदेशी आंदोलन की, ठीक है। जो आंध्र के जो डेल्टा इलाकों में है वहां पर स्वदेशी आंदोलन को वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता है। उन्नीस सौ छह में मुसलमान जमींदार और नवाबों के एक समूह ने ढाका में ऑल इंडिया मुसलमान लीग की का गठन किया। ऑल इंडिया मुसलमान लीग का गठन उन्नीस सौ छह में किया गया। लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया। लीग की मांग थी कि मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचिका की व्यवस्था की जाए और उन्नीस सौ नौ में सरकार ने यह मांग मान ली। ठीक है, उन्नीस सौ छह में जो है लीग बनी ये ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, जिसने जो है बंगाल के विभाजन का समर्थन किया और फिर इन्होंने मांग की कि आ, मतलब मुसलमानों के लिए अलग वो हो निर्वाचन जो भी थी, तो ये मांग जो थी उन्नीस सौ नौ में मानी गई थी। तो ये पूछा जाता है उन्नीस सौ नौ का जो मार्ले मिंटो सुधार था या उन्नीस सौ उन्नीस का जो एक्ट था उसमें क्या कहा गया था, तो उसमें जो थी मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की बात की गई, मतलब कबूल कर ली गई थी वो। ठीक है, तो उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार इसी से रिलेटेड था, पृथक निर्वाचन से। ठीक है, मार्ले मिंटो सुधार या इसे मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है और उन्नीस सौ नौ का इंडियन काउंसिल एक्ट भी कहा जाता है शायद। ओके, आगे देखिए, उन्नीस सौ सात में कांग्रेस टूट गई और दो भागों में बट गई। दो भाग कौन कौन से? नरम दल और गरम दल। नरम दल क्या कौन थे, मतलब प्रमुख नेता कौन थे? दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और फिरोज शाह मेहता। गरम दल के नेता कौन थे? लाल बाल पाल। नरम दल के नेता वो थे जो अहिंसा के रास्ते पर चल रहे थे, मतलब आ, वो बातचीत के माध्यम से जो है रास्ता निकालना चाहते थे, लेकिन गरम दल जो था उनकी जो है अलग सोच थी कि ऐसे जो है हमें आज़ादी नहीं मिलेगी, हमें वो छीननी ही पड़ेगी, उसके लिए आ, फिर चाहे जो भी रास्ता अपनाना पड़े। ठीक है, लेकिन नरम दल जो था वो अहिंसा के रास्ते पर चला था और बातचीत के माध्यम पर ज्यादा जोर देते थे। ठीक है, अगला देखिए, दिसंबर उन्नीस सौ पंद्रह में दोनों खेमों में एक बार फिर एकता स्थापित हुई और अगले साल उन्नीस सौ सोलह में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच ऐतिहासिक लखनऊ समझौते पर दस्तावेज हुए। लखनऊ समझौता उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। ठीक है, हर एक लाइन में जो है एक क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा, इंपॉर्टेंट है सारे।
तो लखनऊ समझौता भी पूछा जाता है, उन्नीस सौ सोलह में हुआ था, किस किस के बीच? कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच, इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, उन्नीस सौ सत्रह में जो है रूस की क्रांति हुई थी, ये याद रखिए। ओके, नेक्स्ट देखिए, उन्नीस सौ पंद्रह में जो है गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। उन्नीस सौ पंद्रह में जो है गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। गांधी जी ने अठारह सौ पचानवे में नस्ली भेदभाव का विरोध करने के लिए दक्षिण अफ्रीका में नटाल कांग्रेस का गठन किया था। दक्षिण अफ्रीका में क्या गठन किया? नटाल कांग्रेस का गठन किया था नस्ली भेदभाव का विरोध करने के लिए। ठीक है, तो ये मतलब वो जो थे दक्षिण अफ्रीका में भी जो है नस्ल नस्ल भेदी पाबंदियों के खिलाफ आंदोलन चला रहे थे, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो उनकी अच्छी मान्यता थी और लोग जो थे उनका आदर भी करते थे। ओके, आगे देखिए, गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में ही किया था। अगर सर्वप्रथम बात आए तो सबसे पहले यूज किया गया था दक्षिण अफ्रीका में ही, लेकिन भारत में अगर बात आए कि सत्याग्रह का भारत में सबसे पहले प्रयोग किस आंदोलन में किया था, तो वो था चंपारण का जो सत्याग्रह आंदोलन था उसमें। चंपारण कहाँ पर? बिहार में, उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था ये। और ये नील की जो खेती थी उसके विरोध में था। ठीक है, आगे देखिए, महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका से लौटने के बाद पहले साल पूरे भारत का दौरा किया। उनके शुरुआती प्रयास कौन कौन से थे? देखिए, चंपारण आंदोलन, खेड़ा, फिर अहमदाबाद आंदोलन के स्थानीय आंदोलनों के रूप में सामने आए। चंपारण आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ सत्रह में, जो नील की खेती थी उसके खिलाफ था। अहमदाबाद जो था वो सूती कपड़े की जो मिल थी उसके लिए था। और खेड़ा आंदोलन जो था ये किसान सत्याग्रह आंदोलन था। ये दोनों ही उन्नीस सौ अठारह में हुए थे। तो ये भी याद रखिए, ये पूछ सकते हैं कि सबसे पहला किसान सत्याग्रह आंदोलन कौन सा था? खेड़ा आंदोलन उन्नीस सौ अठारह में। ओके, आगे देखिए, इन आंदोलनों के माध्यम से ही उनका राजेंद्र प्रसाद और वल्लभ भाई पटेल से परिचय हुआ। उन्नीस सौ अठारह में अहमदाबाद में वल्लभ भाई पटेल ने मिल मजदूरों की पड़ता का सफलतापूर्वक नेतृत्व किया। ठीक है, सॉरी पड़ताल नहीं है यहाँ पे, हड़ताल आएगा, तो गलती से लिखा गया। ओके, मजदूरों की हड़ताल का नेतृत्व किया। आगे देखिए, बात करते हैं रोलट सत्याग्रह की। आ, अभी हमने पढ़ लिया उन्नीस सौ अठारह तक जो भी आंदोलन हुए थे वो सारे पढ़ लिए। अब बात करते हैं हम उन्नीस सौ उन्नीस में आया था रोलट सत्याग्रह। उन्नीस सौ उन्नीस में गांधी जी ने अंग्रेजों द्वारा पारित किए गए रोलट कानून के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया। ये सत्याग्रह क्या था और ये रोलट एक्ट क्या था ये भी देख लीजिए। इसमें ना मूलभूत अधिकारों पर अंकुश लगा दिया गया भारत के जो थे, और पुलिस को जो है वो कम अधिकार दिए गए थे। तो उन्हीं के आ, उसमें जो है गांधी जी ने ये चलाया था कि पुलिस को जो है वो ज्यादा वो मिलने चाहिए अधिकार, ठीक है, और मूलभूत अधिकारों पर अंकुश ना लगे।
नेक्स्ट देखिए, छह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अहिंसक विरोध दिवस के रूप में मनाने के लिए गांधी जी ने लोगों से आह्वान किया, यानी कि इसी को जो है वो आ, मतलब इसके लिए जो है वो किया था उन्होंने, जो भी था आंदोलन वगैरह, लोगों को आह्वान किया कि हमें जो है इसके खिलाफ कुछ करना चाहिए। तो अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में पूरे देश में जगह जगह जुलूस निकाले गए, ठीक है। तो फिर ऑब्वियस है ब्रिटिश सरकार ने को भी अपना कदम उठाना था, अगर जुलूस निकाल रहे थे तो ब्रिटिश सरकार भी कदम उठाती, तो उन्होंने कदम उठाया। वैसाखी में जो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के दिन अमृतसर में जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था वो इसी के उसमें किया गया था, मतलब उन्होंने ही जो है इसको दबाने के लिए जो है ये हत्याकांड करवाया था, ठीक है। तो बैसाखी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के दिन अमृतसर में जनरल डायर द्वारा जलियांवाला बाग में किया गया हत्याकांड इसी दमन का हिस्सा था, ठीक है। और इस जनसंहार पर रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी पीड़ा और गुस्सा जताते हुए नाइटहुड की उपाधि जो मिली थी उन्हें उसे वापस लौटा दिया। नाइटहुड क्या होता है, ये दी जाती है ब्रिटिश राजा या रानी के द्वारा किसी भी व्यक्ति को जो जनसेवा करता है या उसकी व्यक्तिगत सफलता के लिए दी जाती है। तो ये उपाधि दी गई थी राजेंद्र रविंद्रनाथ टैगोर को, सॉरी, और उन्होंने जो है ये उपाधि लौटा दी थी। तो ये पूछ लिया जाता है कई बार कि किसने जो है नाइटहुड की उपाधि लौटाई थी, तो रविंद्रनाथ टैगोर ने। अगला देखिए, बात करते हैं खिलाफत आंदोलन की। रोलट एक्ट के बाद जो है खिलाफत आंदोलन है। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ बीस में अंग्रेजों के द्वारा तुर्की के सुल्तान खलीफा पर बहुत सख्त संधि थोपने के विरोध में चलाया गया और इसका जो है मतलब ये भारत में भी चलाया गया, इसके विरोध इसका विरोध किया गया था। गांधी जी ने आह्वान किया था लोगों को कि हमें इसका जो है आ, अत्याचार के विरुद्ध जो है अभियान चलाना चाहिए और स्वराज की मांग करनी चाहिए, ठीक है। इसी तरह जो है असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को गांधी जी ने पूर्ण स्वराज्य स्वराज्य के लिए की थी, ठीक है। तो असहयोग आंदोलन की शुरुआत किसके लिए की थी? पूर्ण स्वराज्य के लिए स्वराज्य के लिए, और इसकी शुरुआत हुई थी एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को, ठीक है। तो धीरे धीरे जो है उन्नीस सौ इक्कीस बाईस के दौरान जो है असहयोग आंदोलन को गति मिलने लगी। हजारों विद्यार्थी विद्यार्थी जो थे उन्होंने सरकारी स्कूल कॉलेजों को छोड़ दिया। आ, वकील जो थे आ, मोतीलाल नेहरू हुए, सी आर दास, सी राजगोपालचारी, उन्होंने जो है अपनी वकालत छोड़ दी। आ, जो उपाधियां मिली थी वो अंग्रेजों को वापस लौटा दिया लौटा दी गई जब ये असहयोग आंदोलन चल रहा था, ओके। आ, इससे क्या हुआ, विदेशी कपड़ों की भी होली जलाई गई। तो धीरे धीरे जो है विदेशी कपड़ों के आयात में भारी गिरावट आ, आ गई थी, ओके। इसके और इफेक्ट देखिए क्या हुए। देखिए, लोगों की पहलकदमी, कई जगहों पर लोगों ने ब्रिटिश शासन का अहिंसक विरोध किया, लेकिन कई स्थानों पर विभिन्न वर्गों ने के समूहों ने गांधी जी के आह्वान के अपने हिसाब से अर्थ निकाले और इस तरह के रास्ते अपनाए जो गांधी जी के विचारों से मेल नहीं खाते थे। सभी जगह लोगों ने अपने आंदोलनों को स्थानीय मुद्दों के साथ जोड़कर आगे बढ़ाया। जो मतलब जो आंदोलन चल रहा था, फिर जो आ, कोई जगह है अगर उसका जो मुद्दा था वो उसको लेकर चलने लगा, मतलब अलग अलग जगह पे अलग अलग आंदोलन होने लगे, अलग अलग मुद्दे को लेकर होने लगे। तो ऐसा ही हुआ खेड़ा गुजरात में पाटीदार आंदोलन। पाटीदार आंदोलन कहाँ हुआ था ये पूछा जाता है, तो ये किसानों का था। किसानों ने अंग्रेजों द्वारा थोपे गए भारी लगान के खिलाफ चलाया था पाटीदार आंदोलन गुजरात में। ओके, इसके अलावा तटीय आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के भीतरी भागों में शराब की दुकानों की घेराबंदी की गई। आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में आदिवासी और गरीब किसानों ने बहुत सारे वन सत्याग्रह किए। ठीक है, तो यही था और कुछ नहीं था इसमें इंपॉर्टेंट। और ये देखिए, पंजाब में सिखों के अकाली आंदोलन ने अंग्रेजों की सहायता से गुरुद्वारों में जमे बैठे भ्रष्ट महंतों को मिटाने के लिए आंदोलन चलाया। तो अकाली आंदोलन पंजाब में चला था, ये भ्रष्ट महंतों को हटाने के लिए। ठीक है, फिर जो है लोग गांधी जी को मानने लगे कि वो उनको जो है गरीबी से छुटकारा दिलाएंगे। तो असम में जो है गांधी महाराज की जय के नारे लगते हुए चाय बागानों मजदूरों ने अपनी तनख्वाह में इजाफे की मांग शुरू कर दी। अभी वो बताया मैंने कि अलग अलग मुद्दे पर जो है जुलूस निकलने शुरू हो चुके थे, अलग अलग जगह पर अलग अलग मुद्दे। ठीक है, आगे बात करते हैं उन्नीस सौ बाईस से उन्नीस सौ उनतीस की घटनाएं। अभी असहयोग आंदोलन जो था वो चल ही रहा था। महात्मा गांधी जो थे वो हिंसक आंदोलनों के विरुद्ध थे, अहिंसा के पुजारी थे महात्मा गांधी जी। तो अगर हिंसा होती थी तो वो उन्हें बर्दाश्त नहीं होती थी। तो इसी कारण फरवरी उन्नीस सौ बाईस में जब किसानों की एक भीड़ ने चौरी चौरा पुलिस थाने पर हमला कर उसे जला दिया, तो गांधी जी ने अचानक असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। तो पूछा जाता है कि असहयोग आंदोलन जो है किस घटना के कारण वापस लिया गया था? चोरा चोरी की घटना हुई थी फरवरी उन्नीस सौ बाईस में गोरखपुर उत्तर प्रदेश में। ये भी याद रखिए, गोरखपुर उत्तर प्रदेश में हुई थी ये घटना। ठीक है, और इसमें बाईस पुलिस वाले जो थे वो मारे गए थे। ठीक है, और क्यों हुई थी? किसान इसलिए बेकाबू हो गए क्योंकि पुलिस ने उनके शांतिपूर्ण जुलूस पर गोली चला दी थी। आगे देखिए, उन्नीस सौ तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया, ये भी याद रखिए। इसी टाइम पर जो है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और हिंदुओं के संगठन राष्ट्रीय स्वयं स्वयं सेवक संघ आर एस एस, जो आज भी जो है आपको पता ही होगा आर एस एस के बारे में, आज भी है वो, तो उनकी स्थापना हुई थी। ठीक है, वे तो ये उस दशक की जो है दो महत्वपूर्ण घटनाएं थी उन्नीस सौ तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन। इस दशक के आखिर में देखिए कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव पारित किया और जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में उन्नीस सौ उनतीस में पारित किए गए इस प्रस्ताव के आधार पर छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। तो सबसे पहले स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को। ठीक है, इसके अलावा उन्नीस सौ सत्ताईस में देखिए इंग्लैंड की कमेटी ने लॉर्ड साइमन की अगुवाई में एक आयोग भारत भेजा था। तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में जो है साइमन कमीशन भारत आया था। तो पूछा जाता है साइमन कमीशन भारत कब आया था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। इस आयोग को भारत के राजनीतिक भविष्य का फैसला करना था। इस आयोग में कोई भारतीय प्रतिनिधि नहीं था। इस फैसले की वजह से भारत में भारी असंतोष पैदा हुआ। सभी राजनीतिक संगठनों ने भी आयोग के बहिष्कार का फैसला लिया। जब कमीशन के सदस्य भारत पहुंचे तो प्रदर्शनों के साथ उनका स्वागत किया गया और नारे लगाए गए, साइमन गो बैक, साइमन वापस जाओ। तो याद रखिए साइमन कमीशन जो उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत आया। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन याद रखिए, लाला लाजपत राय की मृत्यु जो है यहाँ पर जो लाठी चार्ज हुआ था उसी में हुई थी। ठीक है, उसी का विरोध करने के लिए वो गए थे जहां पर लाठी चार्ज करवाया गया था।
अंग्रेजों के द्वारा, जिसमें उनकी मृत्यु हो गई। फिर उसके बाद जो है भगत सिंह ने उनकी मौत का बदला लेने के लिए उनको गोली मारी थी, ठीक है, सांडर्स वगैरह को, ठीक है। आगे देखिए, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने। देखिए, भगत सिंह और उनके साथियों जैसे क्रांतिकारी राष्ट्रवादी औपनिवेशिक शासन तथा अमीर शोषक वर्गों से लड़ने के लिए मजदूर और किसानों की क्रांति चाहते थे। इसी के लिए जो है उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठाईस में दिल्ली स्थित फिरोजशाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की थी भगत सिंह ने, ठीक है। H S R A H S R A की स्थापना की थी भगत सिंह ने। एच एस आर ए के सदस्यों ने लाला लाजपत राय पर लाठी चार्ज करने वाले सांडर्स नामक पुलिस अफसर की हत्या कर दी थी। इसी लाठी चार्ज के कारण जो है बाद में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी, ठीक है। पहले उन्होंने हत्या की, इसके बाद जो है उन्होंने केंद्रीय विधान परिषद में बम फेंका था आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। उसके बाद जो है उन्हें जो है फांसी की सजा सुनाई गई थी, ठीक, और तेईस साल की उम्र में जो है उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया गया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट बात करते हैं दांडी मार्च की। पूर्ण स्वराज्य अपने आप आने वाला नहीं था, इसके लिए लोगों को लड़ाई में उतरना था। उन्नीस सौ तीस में गांधी जी ने ऐलान किया कि वे नमक कानून तोड़ने के लिए यात्रा निकालेंगे। उन्नीस सौ तीस में दांडी यात्रा, ठीक है। आगे देखिए, महात्मा गांधी और अन्य राष्ट्रवादियों का कहना था कि नमक पर टैक्स वसूलना पाप है क्योंकि यह हमारे भोजन का एक बुनियादी हिस्सा है। तो यही याद रखिए, दांडी मार्च जो था वो उन्नीस सौ तीस में नमक कानून, नमक तोड़ो कानून जो था, ठीक है। गांधी जी और उनके अनुयायी साबरमती से दो सौ चालीस किलोमीटर दूर स्थित दांडी तट पैदल चलकर गए और उन्होंने तट पर बिखरा नमक इकट्ठा करते हुए नमक कानून का सार्वजनिक रूप से उल्लंघन किया। उन्होंने पानी उबालकर भी नमक बनाया। इस आंदोलन में जो है सभी ने भाग लिया था, किसान, आदिवासी, महिलाओं ने जो है बड़ी संख्या में हिस्सा लिया था इसमें। ओके, आगे देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट प्रांतीय स्वायत्तता के लिए जाना गया। तो उन्नीस सौ पैंतीस के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किया गया। उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय विधायकों के लिए चुनाव कराए जाएंगे। इन चुनाव के परिणाम आने पर ग्यारह में से सात प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी। देखिए, प्रांतीय स्तर पर दो साल के कांग्रेसी शासन के बाद सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में दूसरा विश्व युद्ध छिड़ गया। हिटलर के प्रति आलोचनात्मक रवैये के कारण कांग्रेस के नेता ब्रिटेन के युद्ध प्रयासों में मदद देने को तैयार थे। इसके बदले में वे चाहते थे कि युद्ध के बाद भारत को स्वतंत्र कर दिया जाए। अंग्रेजों ने यह बात नहीं मानी। कांग्रेसी सरकारों ने जो है विरोध में इस्तीफा दे दिया, ठीक है। और देखिए, नमक कानून तोड़ सॉरी ये दांडी मार्च जो था इसमें सरोजिनी नायडू नायडू भी जो थी वो महात्मा गांधी के साथ थी। इसके अलावा याद रखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पर पहुंचने वाली पहली महिला भी कौन थी? सरोजिनी नायडू। उसके बाद आया था भारत छोड़ो आंदोलन। तो महात्मा गांधी ने दूसरे विश्व युद्ध के बाद अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन का एक नया चरण शुरू किया। उन्होंने अंग्रेजों को चेतावनी दी कि वे फौरन भारत छोड़ दें। तो भारत छोड़ो आंदोलन आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को आया था। गांधी जी ने भारतीय जनता से आह्वान किया कि वे करो या मरो के सिद्धांत पर चलते हुए अंग्रेजों के विरुद्ध अहिंसक ढंग से संघर्ष करें।
ठीक है, इसके बावजूद यह आंदोलन जो था वो फैलता गया और किसान और युवा इस आंदोलन में बड़ी संख्या में शामिल हुए। विद्यार्थी जो थे अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़कर आंदोलन में कूद पड़े। सबसे पहले अंग्रेजों ने बर्बर दमन का रास्ता अपनाया और उन्नीस सौ तैंतालीस के अंत तक जो है नब्बे हजार से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया, यानी कि इस आंदोलन को खत्म करने के लिए जो है उन्हें गिरफ्तार किया गया और लगभग एक हजार लोगों को जो है पुलिस की गोली से मार दिया गया। लेकिन लास्ट में जो है ब्रिटिश राज को इसके सामने घुटने टेकने के लिए मजबूर किया गया। यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस के बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए, समाजवादी विचार रखने वाले आमूल परिवर्तनवादी राष्ट्रवादी सुभाष चंद्र बोस अहिंसा के गांधीवादी आदर्शों में विश्वास नहीं रखते थे, लेकिन वे राष्ट्रपिता के रूप में गांधी जी का सम्मान करते थे। जनवरी उन्नीस सौ इकतालीस में उन्होंने बिना किसी को बताए कलकत्ता छोड़ दिया और जर्मनी के रास्ते होते हुए सिंगापुर पहुंच गए। भारत को अंग्रेजों के नियंत्रण से मुक्त कराने के लिए उन्होंने वहां आजाद हिंद फौज आजाद हिंद फौज की स्थापना किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने, यानी कि Indian National Army I N A का गठन किया। उन्नीस सौ चौवालीस में आजाद हिंद फौज ने इम्फाल और कोहिमा की ओर से भारत पर आक्रमण का प्रयास किया, परंतु यह अभियान सफल नहीं हो पाया। I N A के सदस्यों को कैद कर लिया गया और उन पर मुकदमे चलाए गए। देश भर में तमाम तरह के लोगों ने आजाद हिंद फौज के सिपाहियों पर चलाए गए मुकदमों के खिलाफ चले संघर्षों में हिस्सा लिया। फिर स्वतंत्रता से विभाजन की ओर देखिए, उन्नीस सौ चालीस में मुस्लिम लीग ने देश के जो पूर्वी क्षेत्र में मुसलमान रहते थे उनके लिए स्वतंत्र राज्य की मांग के लिए प्रस्ताव करवाना चाहा, मतलब प्रस्ताव पारित किया। इस प्रस्ताव में विभाजन या पाकिस्तान का जिक्र नहीं था। मुस्लिम लीग ने उपमहाद्वीप के मुसलमानों के लिए स्वायत्त व्यवस्था की मांग की थी। ठीक है, उन्नीस सौ तीस के दशक के आखिरी सालों में लीग मुसलमानों और हिंदुओं को जो है अलग अलग राष्ट्र मानने लगी थी। इस विचार तक पहुंचने में बीस और तीस के दशक में हिंदू और मुसलमानों के कुछ संगठनों के बीच हुए तनावों का भी हाथ रहा। उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनाव संभवतः इससे भी ज्यादा बड़ा कारण रहे हैं। इन चुनावों ने मुस्लिम लीग को इस बात का यकीन दिला दिया था कि यहाँ मुसलमान अल्पसंख्यक और किसी भी लोकतांत्रिक संरचना में उन्हें हमेशा गौण भूमिका निभानी पड़ेगी, यानी कि मुख्य भूमिका नहीं मिलेगी, उन्हें ऐसा लगने लगा था, क्योंकि जो मुस्लिम लोगों थी उनकी संख्या क्या थी, कम थी, उन्हें ऐसा लगता था। लीग को यह भी भय था कि संभव है कि मुसलमानों का प्रतिनिधित्व को प्रतिनिधित्व ही न मिल पाए, यानी कि उन्हें जो है प्रतिनिधित्व ना ही मिले। तो उन्नीस सौ सैंतीस में मुस्लिम लीग संयुक्त प्रांत में कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाना चाहती थी, परंतु कांग्रेस ने इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया, जिससे फासला जो था वो और ज्यादा बढ़ गया। तो आगे देखिए, तीस के दशक में मुस्लिम जनता को अपने साथ लामबंद करने में कांग्रेस की विफलता ने भी लीग को अपना सामाजिक जनाधार फैलाने में मदद की। चालीस के दशक के शुरुआती सालों में जिस समय कांग्रेस ने ज्यादातर के ज्यादातर नेता जेल में थे, उस समय लीग ने अपना प्रभाव फैलाने के लिए तेजी से प्रयास किया। उन्नीस सौ पैंतालीस में विश्व युद्ध खत्म होने के बाद अंग्रेजों ने भारतीय स्वतंत्रता के लिए कांग्रेस और लीग से बातचीत शुरू कर दी। यह वार्ता असफल रही क्योंकि लीग का कहना था कि उसे भारतीय मुसलमानों का एकमात्र प्रतिनिधि माना जाए। कांग्रेस इस दावे को मंजूर नहीं कर सकती थी क्योंकि बहुत सारे मुसलमान अभी भी उसके साथ थे।
उन्नीस सौ छियालीस में दोबारा फिर से प्रांतीय चुनाव हुए और सामान्य निर्वाचन क्षेत्रों में कांग्रेस का प्रदर्शन तो अच्छा रहा, परंतु मुसलमानों के लिए आरक्षित सीट पर लीग को बेजोड़ सफलता मिली। लीग पाकिस्तान की मांग पर चलती रही। मार्च उन्नीस सौ छियालीस में ब्रिटिश सरकार ने इस मांग का अध्ययन करने और स्वतंत्र भारत के लिए एक सही राजनीतिक बंदोबस्त सुझाने के लिए तीन सदस्यीय परिसंघ भारत भेजा। इस परिसंघ ने सुझाव दिया कि भारत अविभाजित रहे और इसे मुस्लिम बहुमत दलों बहुमत क्षेत्रों को कुछ स्वायत्तता देते हुए एक ढीले ढाले महासंघ के रूप में संगठित किया जाए। तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग जो थे वो दोनों ही इस पर जो है सहमत नहीं हुए और अब देश का विभाजन जो था अवश्यभावी हो गया, यानी कि अब तो जो है होना ही था। तो कैबिनेट मिशन की इस विफलता के बाद मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की अपनी मांग मनवाने के लिए जन आंदोलन शुरू करने का फैसला किया। उसने सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाने का आह्वान किया। प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को। इसी दिन कलकत्ता में दंगे भड़क उठे और जो कई दिन तक चलते रहे और इन दंगों में हजारों लोग मारे गए। मार्च उन्नीस सौ छियालीस तक उत्तर भारत के विभिन्न भागों में भी ये जो है हिंसा फैल गई। सॉरी उन्नीस सौ सैंतालीस तक कई लाख लोग जो थे वो मारे गए। उसके बाद जो है विभाजन का नतीजा यह भी हुआ कि भारत की शक्ल सूरत बदल गई, उसके शहरों का माहौल बदल गया और एक नए देश पाकिस्तान का जन्म हुआ। इस तरह ब्रिटिश शासन की स्वतंत्रता के बाद यह आनंद विभाजन की पीड़ा और हिंसा के साथ हमारे सामने आया, यानी कि भारत जो था वो दो भागों में बट गया। ठीक है, इसे आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, घाना स्वतंत्रता से रिलेटेड है ये। उसके अलावा देखिए मौलाना आज़ाद जो थे वो कांग्रेस कार्यकारी समिति के सदस्य हुए हैं। मौलाना आज़ाद का जन्म हुआ था मक्का में, उनके पिता बंगाली और माँ अरब मूल से थी। इसके अलावा गांधी जी और जिन्ना के बारे में बताया गया है। वयोवृद्ध राष्ट्रवादी और दक्षिण में नमक सत्याग्रह के नेता सी राजगोपालाचारी जो थे वो अंतरिम सरकार के सदस्य थे और स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल भी कौन रहे? स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल आए तो सी राजगोपालचारी। अगर सिर्फ ये पूछा जाए स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल तो वो थे लॉर्ड माउंट बेटन। ठीक है, लेकिन भारतीय की बात हो रही है तो वो सी राजगोपालचारी थे, पहले भी और आखिरी भी। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में बताया गया कि उनका जन्म जो था वो गुजरात में हुआ था और उन्नीस सौ अठारह के बाद स्वतंत्रता आंदोलन की अगली कतार में रहने वाले पटेल उन्नीस सौ इकतीस में कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे। ठीक है, तो अब देखते हैं चैप्टर नंबर नाइन को, सॉरी टेन को। चैप्टर नंबर टेन जो है वो चित्रकला से रिलेटेड है। तो इसमें देखिए कुछ दिखाया हुआ है। ये दमयंती है, राजा रवि वर्मा द्वारा बनाया गया चित्र है। तो ये एग्जाम में पूछा जाता है कि दमयंती चित्र जो है वो किसके द्वारा बनवाया गया था, तो राजा रवि वर्मा के द्वारा बनाया गया था ये। तो राजा रवि वर्मा के बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए राजा रवि वर्मा उन शुरुआती चित्रकारों में से थे जिन्होंने आधुनिक और राष्ट्रीय कला शैली विकसित करने में योगदान दिया। रवि वर्मा केरल में त्रावणकोर के महाराजाओं के परिवार से थे। तो यही पूछा जाता है तो दमयंती की रचना किसने की थी? राजा रवि वर्मा ने। और ये रहने वाले कहाँ के थे? केरल के। बस ये दो चीजें ही इंपॉर्टेंट है यहाँ से।
ठीक है, बाकी आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। एक उत्कीर्ण चित्र क्या होते हैं, देखिए लकड़ी या धातु के छापे से कागज पर बनाई गई तस्वीर क्या कहलाते हैं, उत्कीर्ण चित्र कहलाते हैं। और इस चित्र के लिए, मतलब ऐसी चित्रकारी के लिए दो नाम प्रसिद्ध हुए हैं उस टाइम पे, वो थे थॉमस डेनियल और उनके भतीजे विलियम डेनियल। ठीक है, वे जो थे इस परंपरा के सबसे प्रसिद्ध चित्रकार रहे हैं। वे सेवनटीन एटी फाइव में भारत आए थे कलकत्ता से, मतलब कल, कलकत्ता से उत्तरी और दक्षिणी भारत की यात्रा करते हुए सात साल तक जो है वो यहाँ पर रहे। ठीक है, तो उत्कीर्ण चित्र के लिए वही जाने जाते हैं। तो उनका उत्कीर्ण चित्र आप देख भी सकते हैं, ये है कलकत्ता की जो है क्लाइव स्ट्रीट है, जिनका चित्र जो है थॉमस डेनियल और विलियम डेनियल ने बनाया था। इसके अलावा रूप चित्र की बात थी कि किसी व्यक्ति का ऐसा चित्र जिसमें उसके चेहरे और हाव भाव पर ज्यादा जोर दिया गया हो उसे क्या कहते हैं, रूप चित्र। रूप चित्रण क्या होता है, पोर्ट्रेट बनाने की कला जो थी वो रूप चित्रण कहलाई। देखिए औपनिवेशिक भारत में बेहद लोकप्रिय होने वाली एक और कला शैली कौन सी थी, रूप चित्रकारी। ब्रिटिश और भारतीय दोनों देशों के अमीर और ताकतवर लोग किरमिच पर अपना छवि देखना चाहते थे। छोटे आकार के रूप चित्र बनाने की मौजूदा भारतीय परंपरा के विपरीत औपनिवेशिक रूप चित्र आदमकद आकार के होते थे और बिल्कुल सच्चे लगते थे। रूप चित्रण की यह नई शैली साम्राज्य की वजह से पैदा हो रही थी। ओके, और धन संपदा को दर्शाने का एक साधन थी। आगे है भीति चित्र। भीति चित्र कौन से होते हैं, दीवार पर जो चित्र बने होते हैं उन्हें भीति चित्र कहा जाता है। विभिन्न दरबारों में हम देख सकते हैं मैसूर में टीपू सुल्तान ने न केवल जंग के मैदान में जाकर अंग्रेजों से लोहा लिया बल्कि उनकी सांस्कृतिक परंपराओं का भी विरोध किया। वे स्थानीय परंपराओं को प्रोत्साहन देते रहे। श्रीरंगापट्टनम स्थित उनके महल की दीवारों पर स्थानीय कलाकारों द्वारा बनाए गए भित्ति चित्र लगे होते थे। आप ये देख सकते हैं, ये श्रीरंगापट्टनम में है। ठीक है, कोई युद्ध से रिलेटेड जो है तस्वीर बनाई गई है ये। आगे है खर्रा चित्र। कागज के लंबे रोल पर बनाई गई पेंटिंग जिसे लपेटा जा सकता था वो क्या थे, खर्रा चित्र थे। तो यहाँ पर ये बंगाल में कालीघाट स्थित मंदिर एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान था। वहाँ के स्थानीय गांव में रहने वाले खर्रा चित्रकार, खर्रा चित्रकार को जो है पटुआ के नाम से जाना जाता था। और मिट्टी के बर्तन बनाने वाले पूर्वी भारत में जो है उन्हें जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं उन्हें कुम्हार और उत्तरी भारत में जो है कुम्हार के नाम से जाना जाता था। ठीक है, आसपास के गांव से उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में कलकत्ता आ गए थे। वे उस समय कलकत्ता एक वाणिज्यिक और प्रशासनिक केंद्र के रूप में फैल रहा था। नए नए औपनिवेशिक कार्यालय खुल रही थी, नई इमारतों और नई सड़कों का निर्माण चल रहा था। इससे बाकी यही दिया हुआ है। ओके, तो ये थे चैप्टर नाइन और ten important points, sorry chapter ten और इलेवन से related important points. Thank you so much.